नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar और मैं हूं आपके साथ विशाल झा। बिहार विधानमंडल का 19वां दिन भी जोरदार हंगामों से घिरा रहा। इस बार विपक्ष ने Nitish सरकार द्वारा जो सदन में नया बिल लाया जा रहा है उसको लेकर के जमकर विरोध किया। दरअसल आपको बता दें कि Nitish सरकार सदन में एक नया बिल लाना चाह रही है जिसका कि नाम है बिहार विशेष सशक्त police अधिनियम बिल। इस बिल के अनुसार जो है वो जो Nitish सरकार है वो एक नया police बल का गठन करना चाहती है, जिनके ऊपर नई जिम्मेदारियां सौंपी जाएगी और बिहार में जो आपराधिक घटनाएं बढ़ती जा रही है उसको लेकर के उस पर रोकथाम लगाने के लिए इस नए police बल का जो है वो गठन किया जाएगा। ऐसे में इस नए बिल को पारित करने के लिए जो पक्ष दौर है वो सदन में इस बिल को ला चुका है, लेकिन जो विपक्ष दौर है वो इसको लेकर के बहुत ज़्यादा विरोध कर रहा है। उनका कहना है कि ये जो बिल जो है वो काला कानून के रूप में साबित हो सकता है। तो आइए हम जानते हैं कि ऐसा क्या ऐसी बड़ी बात है इस बिल में जिसको लेकर के जो विपक्ष जो है वो सदन में इस बिल को काला कानून के रूप में देख रहा है और इनके ऊपर जो ये है वो जोरदार विरोध हो रहा है। दरअसल ये जो नया बिल है बिहार विशेष सशक्त police अधिनियम बिल, इस बिल के अनुसार जो है वो एक नई बिहार police समूह का गठन किया जाएगा, जिन्हें कि बहुत सारी नई जिम्मेदारियां दी जाएगी। साथ साथ उन्हें बहुत सारे कार्य से छुटकारा भी मिलेगा ताकि वो अपने हिसाब से काम कर सके। ऐसे में अगर विस्तार से बात करें तो ये जो नया police बल का जो गठन होगा वो केंद्र का जो सीआईएसएफ बल होता है उसी के अनुसार ये उसी के तर्ज पे काम करेगा। इसका जो पूरा जो कंट्रोल रहेगा वो बिहार सरकार के ऊपर रहेगा और इन्हें बहुत सारी जिम्मेदारियां दी जाएगी। ऐसे में ये जो नया बिहार police का जो गठन किया जाएगा उनका जो है वो काम रहेगा, वो बिना किसी वारंट के किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है, सिर्फ आ, उनके ऊपर जो है कि संदेह के आधार पर। इसके अलावा वो किसी को भी पूछताछ के लिए भी गिरफ्तार कर सकती है। इसके अलावा ये जो बिहार police का नया जो समूह गठन किया जाएगा वो जो है वो किसी को भी जो है वो जघन्य अपराध के लिए दंड भी दे सकती है। इसके लिए उन्हें कोर्ट से भी कोई परमिशन नहीं लेना होगा और ना ही कोर्ट की तरफ से कोई दखलंदाजी की जाएगी। तो कुल मिला के कहा जाए कि ये जो नया police बल का गठन होगा इसके ऊपर पूरा का पूरा जो है कंट्रोल जो है वो सरकार का रहेगा। इसमें कोर्ट की भी कोई जो है वो देखरेख या कोई जवाबदेही नहीं होगी। विपक्ष जो है जो सदन में काफ़ी हमलावर हो गया है और इस बिल को पास करने के विरोध में पूरी कदम उठा रहा है। ऐसे में विपक्ष का कहना है कि बिहार police के ऊपर जो इतनी सारी जिम्मेदारियां दी जाती है और बिहार police को इतनी सारी अधिकार मिल जाएंगे तो वो इसका गलत इस्तेमाल कर सकती है। इसके साथ साथ सरकार भी ये जो नए बिहार police का गठन होगा इसको लेकर के जो है वो अपनी तानाशाही चलाएगी। तो ऐसे में इस बिल को जो है वो पारित करने के लिए सदन जो है वो काफ़ी परेशान है। जो विपक्ष जो है वो सदन में हर संभव कोशिश कर रहा है कि इस बिल को पारित नहीं किया जाए। दरअसल इस बिल को लाने के लिए पक्ष दौर जो है वो एक ही बयान कह रहा है कि बिहार में जो आपराधिक घटनाएं बढ़ रही है उसको रोकने के लिए हम ये नया police बल जो है वो लाना चाहते हैं।
इस पे जो है भले सरकार का पूरा कंट्रोल रहेगा, लेकिन ये जनता की सुरक्षा के लिए होगा। जितने भी जो जहाँ पे भीड़ भाड़ वाले इलाके, चाहे वो रेलवे स्टेशन हुआ, चाहे वो एयरपोर्ट अड्डा हुआ, चाहे वो मार्केट हुए, इन सभी जगहों पे इन जो ये जो नया police बल है इसका जो है गठन करके उन्हें वहाँ अलॉट किया जाएगा, उन्हें वहाँ पे देखरेख के लिए रखा जाएगा। ऐसे में सरकार का मकसद तो फिलहाल एक ही है कि इसको लेकर के जनता जो है, बिहार की जनता जो है, उनकी जो है वो बहुत अच्छे से देखरेख हो, उन्हें कहीं भी इस बात का डर ना लगे कि आपराधिक घटना में उनका भी नाम शामिल हो सकता है और उनके साथ भी कुछ आपराधिक घटना घट सकती है। तो सरकार का तो यही पक्ष है कि इससे बिहार का जो अपराध है, जो क्राइम रिकॉर्ड है, जो हर महीने हर हफ्ते बढ़ते जा रहा है, उस पर रोकथाम लगा है। लेकिन विपक्ष का कहना है कि इसमें जो police को इतने सारे अधिकार दिए जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि जो कोर्ट की भी जो दखलंदाजी नहीं रहेगी, इसमें सरकार जो है वो तानाशाह के रूप में इसका इस्तेमाल कर सकती है। इसको लेकर के जो है वो विपक्ष लगातार हमलावर हो रहा है और ये जो बिल है वो बहुत हद तक ऐसे चांसेस है, ऐसी भविष्यवाणी की जा रही है कि इस बिल का गलत इस्तेमाल होगा। अगर कुल मिला के बात किए जाए तो इस बिल में बहुत सारी सुधार की ज़रूरत है। इस बिल में जो है वो police को नई जिम्मेदारी दी जाए, एक नया जो police समूह है उसका गठन ज़रूर किया जाए, और लेकिन उनके ऊपर जो है किसी का भार होना चाहिए जो उनकी देखरेख करे, जो इन पे नज़र गड़ाए रखे, ताकि ये जो नया police बल है वो कोई भी जो एक्शन है वो अपने मन से ना ले पाए, उनके ऊपर भी कोई जवाबदेही के लिए रहे। ऐसे में इस बिहार police को ढंग से काम करने के लिए विपक्ष जो है वो चाहता है कि कोर्ट जो है इस पे अपनी दखलंदाजी करे और एटलीस्ट कोर्ट को जो है वो कम से कम ये भार मिले कि वो कभी भी किसी भी मुद्दे पे दखलंदाजी कर सकता है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो सरकार जो है निश्चित तौर पे इसको अपने खुद के उपयोग के लिए इस्तेमाल कर सकती है, जो कि बिहार के राजनीति के लिए और बिहार की जनता के लिए भी काफ़ी नुकसानदेही होगा। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए Live Bihar के Facebook पेज को लाइक करें और फॉलो करें। इसके साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe भी करें। धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।